नमस्कार क्लास-9th, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब एकदम बढ़िया हो गए, झकास हो गए। आपका स्वागत है आपके फेवरेट चैनल S4 vigyan पर। और आज हम लोग मिले हैं आपकी जो साइंस की चैप्टर नंबर 1 है ना बुक का, मैटर इन आवर सराउंडिंग, उसके लेक्चर नंबर 2 पे आज हम लोग मिले हैं। लेक्चर नंबर 1 हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, जिस देखिए, और जिसने अभी तक लेक्चर नंबर 1 नहीं देखा है जल्दी से जाके लेक्चर नंबर देखो, लेक्चर नंबर 1 देखो। अगर लेक्चर नंबर 1 नहीं देखोगे तो लेक्चर नंबर 2 बिल्कुल नहीं समझ आएगा। ये लेक्चर तो बिल्कुल छोड़ ही दो आप, लेक्चर नंबर 1 जब तक नहीं देखोगे तब तक लेक्चर नंबर 2 समझ में नहीं आने वाला, ठीक है। हाँ, तो लास्ट लेक्चर में, फर्स्ट लेक्चर में हमने बात किया था मैटर के बारे में, और आज उसी के हम टाइप्स पढ़ने वाले, स्टेट्स पढ़ने वाले कि जो मैटर्स होते हैं उनके कौन-कौन से स्टेट्स होते हैं, ठीक है। क्योंकि जब तक आप मैटर पढ़ोगे नहीं तब तक स्टेट्स ऑफ मैटर नहीं समझ में आएगा, मैटर के टाइप नहीं समझ में आएँगे, sublimation, melting point, boiling point, ये सब कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। जल्दी जाके वो वीडियो देखो, वो लेक्चर देखो तो आएगा ये चीज़ आपको समझ। बहुत छोटी सी वीडियो है, छोटी छोटी वीडियोस हम बना रहे हैं क्योंकि जल्दी, इतना जल्दी अभी आप नए नए क्लास-9th में आए हो, इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है आप लोग को, ठीक है। थोड़ा थोड़ा करके हम इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है। जल्दी से अपने कॉपी पेन बुक्स निकाल लीजिए, आराम से पढ़िए और पहले की तरह ट्रस्ट मेरे पे करो, ट्रस्ट मी गाइज। आज आप कमेंट बॉक्स में लिख के जाओगे पहले की तरह कि ये चैप्टर इतना ईजी हमें पहले कभी नहीं लगा, समझ रहे हो ना मेरी बात। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, states of matter, states of matter यानी मैटर के types. States of matter basically तीन टाइप्स के होते हैं, ठीक है। पहला होता है सॉलिड, जो कि हार्ड होते हैं। दूसरा होता है लिक्विड, ठीक है, यानी जैसे पानी वगैरह हो गया ना, लिक्विड फ्लो करने वाली चीज़ है लिक्विड। और थर्ड होता है गैस। क्या होता है थर्ड? गैस। अब उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। पहला आता है सॉलिड। सॉलिड जो होता है उसका डिफाइनाइट शेप होता है, उसके पास एक डिफाइनाइट शेप, यानी कि उसका एक शेप होता है जो चेंज नहीं होता। जैसे पेन है, मार्कर, ये एक सॉलिड है, सॉलिड है, ये क्या होगा, अपने आप कभी चेंज होगा इसका शेप? चेंज हो ही नहीं सकता, कुछ भी कर लो तुम, जहाँ मर्जी वहाँ की जोर लगा लो, लेकिन ये चेंज नहीं होने वाला। ये होता है सॉलिड स्टेट। इसके पास अपना एक डिफाइनाइट शेप है, इसके पास डिफाइनाइट वॉल्यूम है और ये इनकम्प्रेसिबल है। इनकम्प्रेसिबल का मतलब कि कंप्रेस नहीं हो सकता। मैं इसको अपनी जान लगा के कंप्रेस करूँ लेकिन ये कंप्रेस नहीं होने वाला, ठीक है। डिफाइनाइट शेप भी है, डिफाइनाइट वॉल्यूम भी है, एक तो रिजिड भी है। रिजिड का मतलब कठोर भी है, मजबूत भी है, हार्ड भी है, ठीक है, और इनकम्प्रेसिबल भी है, कंप्रेस नहीं होता ये, ठीक है। यही चीज़ मैंने यहाँ पे बताई है सॉलिड स्टेट में। डिफाइनाइट वॉल्यूम होता है, डिफाइनाइट शेप होता है, रिजिडिटी होती है, हार्ड होते हैं, मतलब इनकम्प्रेसिबल, कंप्रेस नहीं होती। जैसे चेयर, बेड, पेन, बुक्स, ठीक है। बेड पे सोते क्या वो पिचक जाता है? नहीं पिचकता ना, तो फिर सॉलिड है, अब लिक्विड स्टेट की बात करते हैं। इनके पास, इनके पास ये हार्ड तो नहीं होते, ये रिजिड तो बिल्कुल नहीं होते। जो लिक्विड होते हैं, यानी कि जैसे वाटर समझ लो, जूस समझ लो, पीते हो जूस ड्रिंक वगैरह, कोल्ड ड्रिंक, वो क्या होती है, हार्ड होती है, नहीं होती है। और उसकी बॉटल हार्ड होती है, बॉटल आती है सॉलिड में, लेकिन जो उसके अंदर कोल्ड ड्रिंक भरी होती है ना, वो आती है लिक्विड के अंदर, ठीक है। तो जो लिक्विड होता है वो रिजिड नहीं होता, कठोर नहीं होता, हार्ड नहीं होता, सॉलिड नहीं होता, इसका मतलब ये है, ठीक है। इनके पास फ्लो करने की एक एनर्जी होती है, शक्ति होती है। जैसे मेरे अंदर शक्ति है ना तुम्हें पढ़ाने की, और तुम्हारे अंदर शक्ति है पढ़ने की, इसी तरीके से लिक्विड में यानी फ्लूइड में फ्लो होने की एक शक्ति होती है। ये बहते हैं, गिरा दो कहीं बह जाएंगे। पानी गिराना, कभी आप पानी लेना उसको गिरा देना, ठीक है। नहीं यार ऐसे मत करना, तुम्हारी मम्मी तुम्हें गिरा गिरा के मारेगी, क्योंकि मेरे फर्श पे पानी गिरा दिया है ना। देखो समझ गए मेरी बात। और एक और ये है कंप्रेसिबिलिटी, ये कंप्रेस हो जाते हैं, इनको कंप्रेस कर सकते हो, आराम से कंप्रेस कर सकते हो। पानी लो, उसको ऐसे हाथ से दबाओ, कंप्रेस होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो जाएगा, मतलब थोड़ी सी फोर्स लगाएंगे कंप्रेस हो जाएगा, थोड़ा सा फोर्स लगाएंगे हो जाएगा कंप्रेस, ठीक है। इनके पास भी डिफाइनाइट वॉल्यूम होता है, बिल्कुल होता है डिफाइनाइट वॉल्यूम। क्यों? क्यों? क्योंकि मान लो एक गिलास का पानी है, गिलास है, उसके अंदर मैंने पानी डाल दिया, ठीक है, पानी डाल दिया, पानी डालने के बाद अब वो उसी का शेप ले लेगा, उसी का शेप ले लेगा ना, गिलास का शेप, जैसा गिलास का शेप है या कोई कंटेनर है, जिस जैसा कंटेनर का शेप है, फ्लूइड उसी का शेप ले लेता है, ठीक है, इसलिए उसके पास डिफाइनाइट अपना वॉल्यूम होता है, जैसे वाटर, जूस, अल्कोहल वगैरह। अब गैसेस स्टेट की बात करते हैं। गैसेस स्टेट, इनका ना ही डिफाइनाइट शेप होता है, ना ही डिफाइनाइट वॉल्यूम होता है, ठीक है, ना ही ये रिजिड होते हैं, लेकिन इनके पास हाई कंप्रेसिबिलिटी होती है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि इन पे इतना बिल्कुल मतलब बहुत ही कम फोर्स लगाएंगे, बहुत कम, सबसे कम फोर्स लगाएंगे और ये बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो जाते हैं। कहने का मतलब है इनके पास क्या होती है, हाई कंप्रेसिबिलिटी होती है। इनके पास ये फ्लूइडिटी होने का एक एनर्जी होती है, फ्लो होने की क्या होती है, एनर्जी होती है। ये भी फ्लो हो सकते हैं। गैसेस तो और ज़्यादा हाई लेवल पे फ्लो होते हैं, वो तो हाई लेवल पे फ्लूइडिटी होती है, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा फ्लो होते हैं, ठीक है, जैसे air, hydrogen gas, oxygen gas etcetera वगैरह ये होता है। समझ में आया? मजा आ रहा है? कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं जल्दी से। अब बात करते हैं मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट की। देखो मेल्टिंग पॉइंट समझना, देखो the temperature at which a solid melts to form liquid at atmospheric pressure. कहाँ पे? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ध्यान से पढ़ो, atmospheric pressure called melting point, ठीक है। यानी कि किसी भी सॉलिड को, किसी भी सॉलिड यानी मान लो आइस है, आइस को जब मैं हीट देता हूं एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, एटमॉस्फेयर, ये जो एटमॉस्फेयर है ना हमारा सराउंडिंग जो एटमॉस्फेयर है, इसके, आ, इसके प्रेशर पर जब मैं हीट देता हूं सॉलिड को, तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। किसमें कन्वर्ट हो जाती है? तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, यानी कि पानी में कन्वर्ट हो जाती है। तो उसको कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट। यानी कि जब हम सॉलिड को मेल्ट करते हैं, क्या करते हैं, सॉलिड को हम मेल्ट करते हैं, मेल्ट करते हैं लिक्विड की फॉर्म में कुछ ना कुछ टेम्परेचर देकर, क्या देकर, कुछ ना कुछ टेम्परेचर देकर एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, उसको कहते हैं हम मेल्टिंग पॉइंट। समझ गए? यानी कुछ सॉलिड को कुछ ना कुछ टेम्परेचर देकर, कुछ ना कुछ हीट देकर जब हम उसको लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं तो वो कहलाता है मेल्टिंग पॉइंट एटमॉस्फेरिक के प्रेशर पर। समझ आ गई मेरे बात? समझ आ गई? अब जो सॉलिड होता है आइस, आइस का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है डिग्री सेल्सियस में ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और केल्विन में देखा जाए तो वो होता है 273.16 केल्विन, यानी कि कैलकुलेशन के लिए हम 16 हटा देते हैं, सिर्फ 273 को हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। समझ आ गया? ये लिखा है देखिए 273.16 के जीरो डिग्री सेल्सियस, सेल्सियस में जीरो डिग्री सेल्सियस और केल्विन में 273.16, 16 ना भी लिखें तो भी चल जाएगा, ठीक है। समझ आ गया? अब आते हैं बॉइलिंग पॉइंट पे। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? जैसे मेल्टिंग पॉइंट में सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करते थे एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, अब बॉइलिंग पॉइंट में क्या होता है कि वाटर को यानी लिक्विड को कुछ ना कुछ हीट देकर या कुछ ना कुछ टेम्परेचर देकर हम उसको वेपर में यानी कि गैस में कन्वर्ट करते हैं। किसमें कन्वर्ट करते हैं? गैस में कन्वर्ट करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, वो कहलाता है हमारा बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो होता है डिग्री सेल्सियस में 100 डिग्री सेल्सियस होता है और केल्विन में होता है 373.16 केल्विन या फिर 373 केल्विन भी कह सकते हैं। वैसे जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो 0.16 को हटा देते हैं, सिर्फ 273 या 373 लिखते हैं, ठीक है। क्या होता है? The temperature at which a liquid boils, जब हम बॉयल करते हैं लिक्विड को तो वेपर में फॉर्म, वेपर की फॉर्म यानी गैस की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, वो कहलाता है क्या? बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वाटर का वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस सेल्सियस में होता है और केल्विन में 373 केल्विन होता है, ठीक है। समझ आ गया? एक चीज और बताता हूँ आपको मैं, मेल्टिंग पॉइंट, जब आइस को हम मेल्ट करते हैं ना, पिघलाते हैं जब हीट देकर, तो वो उसका जो टेम्परेचर है बढ़ता रहता है, ठीक है। जब हम उसमें थर्मामीटर डालेंगे तो जब तक वो आइस पिघल नहीं जाएगी, जब तक आइस पिघल नहीं जाएगी तब तक जो उसका टेम्परेचर है वो बढ़ता रहेगा, और जैसे ही आइस पिघल जाएगी टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा, नहीं बदलेगा, ठीक है। और बॉइलिंग पॉइंट में क्या होता है, जब तक बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट यानी कि जब वाटर को उबालते हैं, जब तक वो उबलना ना शुरू हो जाए तब तक उसका टेम्परेचर बढ़ता रहता है और लास्ट में जाके 100 डिग्री सेल्सियस पे रुक जाता है, यानी 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉयल होने लगता है। समझ आ गई मेरी बात? और जैसे ही वो बॉयल होने लगता है उसके बाद कितनी भी हीट दे दो, कितनी भी, जितनी चाहे उतनी हीट दे दो, उसका टेम्परेचर कांस्टेंट ही रहेगा, नहीं बदलेगा, कांस्टेंट ही रहेगा, ठीक है। समझ आ गया? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो।
अब देखो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, ठीक है। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो है ये, अ, सॉलिड से लिक्विड में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो उसी का फॉर्म है, ठीक है। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, देखो जब हम, देखो जब हमें, जब लिक्विड को, ध्यान से सुनना, जब लिक्विड कह रहा हूँ, जब सॉलिड को, जब सॉलिड को, जब एक केजी सॉलिड बोल सकते हो या एक यूनिट मास का सॉलिड बोल सकते हो, यूनिट मास का मतलब एक केजी, एक ग्राम, जो भी, तो एक केजी सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए जितनी भी हीट चाहिए मेरे को, जितनी भी हीट के एनर्जी चाहिए, वो कहलाती है मेरी लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। समझ आई मेरी बात? यानी कि एक केजी के सॉलिड को, है सुनो, एक केजी के सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए जितनी भी हीट रिक्वायर्ड होगी, जितनी भी हीट चाहिए होगी, उसे कहेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। समझ आया मेरी बात? समझ आ गई ये बात, समझ आ गई, ठीक है। इसी तरीके से लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन क्या होता है, एक केजी ऑफ लिक्विड को, एक केजी के लिक्विड को वेपर में यानी कि गैसियस स्टेट में, ठीक है ना, गैसियस स्टेट में चेंज करने के लिए जितनी भी हीट मेरे को रिक्वायर्ड होगी, जितनी भी हीट चाहिए होगी, उसे कहेंगे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। आई मेरी बात समझ आई? यानी कि यहाँ पे, यहाँ पे एक केजी के सॉलिड के स्टेट को लिक्विड के फॉर्म में चेंज करने के लिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जितनी भी heat of, heat of required होगी मेरे को, वो कहलाएगी क्या, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ठीक है। और इसमें क्या, एक केजी के लिक्विड को वेपर यानी कि गैस में कन्वर्ट करने के लिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जितनी भी हीट मेरे को रिक्वायर्ड होगी वो कहलाएगी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। ये होती, ये जो ये, ये प्रोसेस होता है मेल्टिंग पॉइंट पर और ये प्रोसेस होता है बॉइलिंग पॉइंट पर, ठीक है। समझ आ गई मेरी बात? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसके बाद हम सब्लिमेशन समझते हैं। सब्लिमेशन क्या होता है जल्दी से अब समझते हैं सब्लिमेशन क्या होता है। देखो सब्लिमेशन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। सब्लिमेशन का कॉन्सेप्ट क्या है, देखो जब मैं किसी भी सॉलिड को हीट देता हूँ या हीट देता हूँ, हीट देकर उसको मैं डायरेक्ट गैस में यानी कि वेपर में कन्वर्ट कर देता हूँ। किसमें कन्वर्ट कर देता हूँ? डायरेक्ट वेपर में यानी गैस में कन्वर्ट कर देता हूँ। लिक्विड की यानी कि उसको ना उसमें, अ, सॉलिड को जैसे, अ, लिक्विड में कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट सॉलिड को गैस में कन्वर्ट कर देना कहलाना क्या कहलाता है, सब्लिमेशन। यानी कि सॉलिड स्टेट से डायरेक्टली क्या करें, डायरेक्टली वेपर फॉर्म में चेंज कर देना without passing through the liquid. किसी भी लिक्विड फॉर्म से पास कराने की जरूरत नहीं है, सॉलिड स्टेट से डायरेक्टली वेपर में कन्वर्ट कर देना हमारा क्या कहलाता है, सब्लिमेशन कहलाता है, ठीक है। जैसे कैम्फर, कैम्फर यानी कपूर, आपने कभी कपूर जलाया होगा, पूजा करते होगे, पूजा जैसे करते होगे, आप नहीं करते होगे, आप तो आपका पता है, मुझे पता नहीं करते होगे या नहीं, फ़ोन में बिजी रहते होगे, आपके जो पेरेंट्स करते होंगे पूजा, अच्छी बात है पूजा करना, आप भी करा करो, ठीक है। कैम्फर जो है, कैम्फर को जब जलाते हो, यानी कपूर को जब जलाते हो तो वो क्या होता है, वो देखते हो सॉलिड स्टेट में होता है, लेकिन वो, वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट नहीं, डायरेक्ट किसमें हो जाता है, वो डायरेक्ट गैसियस यानी वेपर बन जाता है, धुआँ बन के उड़ जाता है, ठीक है। देखो, और अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड इसका एक कॉन्सेप्ट यानी कि मैं इसका एक एक्सपेरिमेंट समझाता हूँ। देखो, एक क्या लेंगे हम, समझना, एक कीप लेंगे, फनल कीप, फनल जानते हो ना, कीप, कीप इन्वर्टेड, जो कि इसके आर पर हम देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। हम उसको ऊपर से क्या कर देंगे, बंद कर देंगे, कॉटन का प्लग लगा के रुई का, एक रुई का लेंगे, उसे ऊपर से बंद कर देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक चाइना डिश लेंगे, चाइना डिश यानी एक कटोरा ले लेंगे कांच का, ठीक है। उसको क्या करेंगे, स्टैंड के ऊपर रख देंगे, नीचे से बर्नर, ये बर्नर यानी कि जहाँ से आग जलती है, जलाएंगे। और ये वायर गेज है जो वायर से घिरा होता है, ठीक है, वायर गेज जहाँ पे इसको रख के हीट दिया जाता है, आराम से हीट चली जाती है, वो होता है वायर गेज, ठीक है। चाइना डिश लिया मैंने, उसके अंदर कीप को उल्टा रखा, ऊपर से कॉटन प्लग से ढक दिया ताकि इससे जो गैस है बाहर ना निकले, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने NH4Cl और NaCl का मिक्सचर डाला, यानी कि ये अमोनियम क्लोराइड और सोडियम, सोडियम क्लोराइड का मैंने क्या डाला, इसके अंदर मिक्सचर डाला, यानी नमक का मिक्सचर डाला और अमोनियम क्लोराइड दोनों का मिक्सचर डाला। अब क्या किया, अब इस बर्नर की हेल्प से, इस बर्नर की हेल्प से मैंने इसको हीट दिया, ये हीट दे रहा हूँ ना, हीट, यहाँ से हीट देंगे तो ये वायर गेज पहले हीट होगा, गर्म हो जाएगा, गर्म होने के बाद इसको हीट देगा तो ये क्या, ये अंदर के जितने भी है सारे हीट हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे, ये भी क्या होने लगेंगे, गर्म होने लगेंगे। फिर इसके बाद गर्म करने के बाद क्या होगा, ये गैसियस फॉर्म में गैस बनने लगेंगे और गैस की फॉर्म में आप उड़ने लगेंगे, यहाँ पे गैस की फॉर्म में। और जैसे ही आप बर्नर को बंद करोगे और ठंडा होने के लिए रख दोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे क्या होगा, ठंडा होने के बाद यहाँ पे जो अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड जो था वो सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाएगा ठंडा करने के बाद। यहाँ पे उसकी लेयर्स ही जमने लगेगी, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे साइड साइड में उसकी लेयर्स जमने लगेंगी सॉलिड स्टेट की, यानी वो जमने लगेगा, यानी सॉलिड स्टेट में आने लगेगा अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड को जब हीट दिया तो सॉलिड स्टेट में चेंज हो गया ठंडा करने के बाद, ठीक है। हीट दिया अमोनियम क्लोराइड को, पहले हीट दिया तो गैस में चेंज हो गया, गैसेस स्टेट में चेंज हो गया। फिर जब उसे ठंडा किया दोबारा तो किसमें हो गया, सॉलिड स्टेट में चेंज हो गया कूलिंग करने पर। समझ आ गई मेरी बात? यही होता है सब्लिमेशन, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इवापोरेशन वगैरह के बारे में समझेंगे। तो जब तक के लिए bye bye, tata, see you, जय हिंद, जय भारत। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, जल्दी से।